नमस्कार, मेरा नाम विशाल गाटगे है मैंने अस्तित्व ये कवीता कई सालों पहले लिखी थी ये कवीता मेरे दिल के बहुत करीब है क्योंकि इस कवीता में मैंने अपने अस्तित्व से रूबरों होने का अपना बहुत ही नीजी अनुभव बया करने की कोशिश किये है जहां तक मुझे याद है अपने acceptance के लिए मुझे हमेशा से ही जगड़ना पड़ा जिन्दगी के कई मोड पर किसी ना किसी तरह से लोगों ने तुम अलग हो तुम हम लोगों में शामिल होने के काबिल नहीं हो ये जताया कई सालों से चला आ रहा ये खुद को पहचानने का द्वन्थ बहुत ज़ादा मुश्किल था पर मेरी कोशिश हमेशा जारी थी ये सफर के दौरान कई ऐसे मोड आये जब मैं ठक गया था पर उसी दौरान कई हमरा ही ऐसे मिले जिनोंने आगे बढ़ने का होसला दिया मैं उन सब लोगों का हमेशा तैदिल से शुक्र गुजर रहूंगा उसी होसले के वज़े से मैं अपने सफर में आगे चल पड़ा और हमेशा चलता रहा संदीक दता कई प्रश्न और समाज की खोखली मोरालिटी का अंधकार आखिर मैंने पार कर ही लिया और अंत में एक अध्भुत सुनहरी रोश्नी से रूबरू हुआ ये सुनहरी रोश्नी थी सच्चाई की ये सुनहरी रोश्नी थी खुद को पाने की ये सुनहरी रोशनी थी मेरे अस्तित्व की इसी सुनहरी रोशनी तक पहुचने का ये सफर मैंने अपनी कवीता अस्तित्व में बया करने का एक प्रयास किया है और उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोगों को ये पसंद आए धन्यवार जिन्दगी से रोबरू होने की थी कोशिश मेरी रो की घहराईया फिर नापने में चल पड़ा रंग कितने थे वो भीतर जानने में चल पड़ा तनहाईयों से गुफ्तबू करने को मैं फिर चल पड़ा जानने ये तब लगा खुद से ही था अंजान में इक न ऐसे खुद को ही पहचानने में चल पड़ा हम कदम मेरी थी तब हम कदम मेरी थी तब वो सहमेसी खामोशिया उनसे ही गिर के संभल के होती थी सरगोशिया वो सफर था खूब सूरत और जरा मुश्किल सभी क्यों न हो आखिर थी मन्जिल सुनहे रिसी रोशन अस्तित्व मेरा खिल गया अस्तित्व मेरा खिल गया पाकर वो सच की रोशनी मैं ना आखिर मैं रहा मैं बन गया वो रोशनी मैं बन गया वो रोशनी अस्तित्व मेरा खिल गया पाकर वो सच की रोशनी मैं ना आखिर मैं रहा मैं बन गया वो रोशनी मैं बन गया वो रोशनी डन्यवाद जा आखा हुआ व्होशनी बन गया